Paytm से क्या आपको लोन मिला है या फिर अगर आप लोन लेना चाहते हैं, आप इधर उधर भटक रहे हैं, अगर आप अदर भी एप्लीकेशन में जाके अप्लाई किए हैं लेकिन वहाँ पे रिजेक्ट हो गया है, आखिर लोन रिजेक्ट क्यों होता है? दोस्तों, अगर आपका स्कोर सही नहीं रहा तो आपको हर जगह से लोन रिजेक्ट कर दिया जाता है। अगर आपका स्कोर सही है तो फिर आपको लगभग जितने भी ऐप या फिर कोई सा भी बैंक हो उसमें आपको लगभग आसानी के साथ लोन मिल जाता है। हम इस वीडियो में ऑनलाइन से किस तरह से आप लोन ले सकते हैं, और दोस्तों एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें कि आपका स्कोर कम भी रहा तो आपको वहाँ पे लोन कुछ ना कुछ मिल जाता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Paytm से आपको किस तरह से लोन मिलने वाला है। अगर आप Paytm यूज करते हैं, ऐप को ओपन करते हैं तो वहाँ पे आपको दो जगह लोन का ऑफ़र वहाँ पे देखने को मिलता होगा, क्योंकि वहाँ पे आपको दो जगह लोन का ऑफ़र वहाँ पे दिया जाता है कि आप यहाँ पे दो मिनट के अंदर में तीन लाख रुपए तक आपको यहाँ पे लोन मिलने वाला है और ये पूरा पेपरलेस आपको यहाँ पे लोन दिया जाता है। तो किस तरह से यहाँ पे आपको अप्लाई करना है और वहाँ से अगर अप्लाई अप्रूव हो जाता है, अप्लाई कर देते तो आपको लोन मिल जाता है। अगर आपका कैंसिल हो जाता है तो फिर आपको एक महीने के बाद फिर से दोबारा यहाँ से अप्लाई करना होता है। तो चलिए हम यहाँ पे सबसे पहले हम अपना एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि Paytm बैंक का एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन है और यहाँ पे देख सकते हैं माई Paytm में यहाँ पे देख सकते हैं Personal loan का यहाँ पे ऊपर में ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद आपको नीचे भी Paytm में आपको लोन का ऑफर मिल जाता है। उसमें हम जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि तीन लाख रुपए तक आपको यहाँ पे Instant loan आपको यहाँ पे दिया जाता है। Personal loan आपको तुरंत यहाँ पे आपके अकाउंट में मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं get up to three lakh just two minute, मात्र तीन मिनट दो मिनट के अंदर में तीन लाख रुपए तक आपको यहाँ पे लोन देने का यहाँ पे दावा कर रहा है। और ये हंड्रेड परसेंट पेपरलेस, यहाँ पे आपको कोई भी पेपर सबमिट करने के लिए यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा। जो भी आपका डाटा लेगा यहाँ पे Paytm बैंक अकाउंट जो भी आपने आधार वगैरह जो भी दिए हैं उसी से आपको ले लेगा। और आपको दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप ओके करते हैं तो फिर आपको यहाँ पे ऑफर यानी पेपर सबमिट करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद नीचे में हम आ जाते हैं, यहाँ पे ये फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे जो कि आपको Personal loan यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं लोन एंड क्रेडिट कार्ड के, के ऑप्शन में आपको यहाँ पे थ्री लाख यानी तीन लाख तक का Instant loan आपका रेडी है, यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो चलिए सिंपली इसमें हम जैसे क्लिक करते हैं वैसा पेज ही आपके सामने में यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अगर यहाँ से आपको लोन लेना चाहते तो आपको यहाँ पे गेट it now पे आपको क्लिक कर देना। उसमें आप जैसे क्लिक करते हो तो इस तरह से पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको तीन यानी पेपर ऑप्शन को यहाँ पे फिल कर देना है, यानी तीन स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आपको कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सैलरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना, ऊपर में आपका नाम लिखा हुआ रहेगा, आपका अपना सरकारी जॉब या फिर खुद का जॉब या फिर प्राइवेट जॉब जो भी है यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंपनी नेम और आपका एनुअल इनकम कितना है और होम एड्रेस पिन कोड के साथ आपको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद यहाँ पे इसको आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको सेलेक्ट your occupation यहाँ पे टाइप आपको कर देना है और टाइप करने के बाद यहाँ पे कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पे जैसे ये हो जाएगा पूरा चीज़ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का बटन में आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं और अगर आप एलिजिबल रहेंगे तो यहाँ पे आपको लोन का अमाउंट और यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। और अगर आपका स्कोर कम रहा तो फिर आपको यहाँ पे सॉरी का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, आप एलिजिबल नहीं है। अगर इस तरह का मैसेज आ जाता है तो आपको क्या करना है, दोबारा फिर से आपको 20 से एक महीने के बाद आपको दोबारा से फिर से यहाँ पे आपको आके अप्लाई करना होता है। फिर से आपको अप्लाई कर लेना है, क्योंकि ये कैंसिल क्यों होता है कि क्योंकि आपके तो आपका जो स्कोर है, आप जो ट्रांजैक्शन किए हैं, हो सकता है कि स्कोर के हिसाब से यहाँ पे आपका कैंसिल हो जाएगा। अगर आपका स्कोर सही रहा तो फिर आपको यहाँ पे कैंसिल नहीं होगा, यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ लोन का अमाउंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको लोन आसानी के साथ मिलने का चांस ज़्यादा रहता है। और दोस्तों इसी चैनल में हम एक ऐसे एप्लीकेशन के मतलब इसका वीडियो बना के डाल दिए जहाँ की आपको कुछ ना कुछ अगर स्कोर भी थोड़ा बहुत कम रहा तो आपको वहाँ पे लोन आसानी के साथ मिल जाएगा, जिसका कि उस वीडियो का ही हम वीडियो का लिंक आई बटन में हम डाल देंगे और डिस्क्रिप्शन में डालने का कोशिश कर देंगे, वहाँ से आप वॉच करके उसे देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप अपने क्रेडिट स्कोर को भी यहाँ से चेक कर सकते हैं, क्योंकि लोन जो आपका जो आपको जो मिलता है लोन इसी क्रेडिट के स्कोर के अगर आपका ये स्कोर सही रहा तो फिर आपको लोन आसानी के साथ मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं सात सौ बत्तीस सिविल स्कोर मैंने क्रेडिट स्कोर है, फिर भी मेरा यहाँ पे लोन रिजेक्ट हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पे Paytm में आपको ये भी देखने को मिल जाता है कि आपके नाम पे पहले से कितना लोन चल रहा है और उसका कितना किस्त जमा हुआ, कितना कैंसिल हुआ, कितना आपका चेक बाउंस हुआ, यानी जिस महीने आप पैसे नहीं दे दे पाए हैं उस महीने का आपको पेनल्टी लगता है और उसमें आपका स्कोर कम हो जाता है। इसलिए आप अगर कोई सा भी लोन लेते हैं, अगर ईएमआई चल रहा है तो टाइम टू टाइम आपको ईएमआई आपको भरना होता है। अगर एक भी कैंसिल हो जाता है फिर आपको यहाँ पे जो स्कोर है वो स्कोर आपका यहाँ पे कम हो जाता है, डाउन हो जाता है। फिर उसके बाद अगर आप लोन के लिए भी कहीं पे भी और या फिर मोबाइल पे अगर अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे आपका चांस रहता है कि आपका लोन जो आप जो अप्लाई की है वो कैंसिल होने का ज़्यादा चांस रहता है, क्योंकि आपका जो स्कोर है, आपने जो पहले से लोन ली है उसका जो ईएमआई है आप टाइम टू टाइम अगर जमा नहीं किए हैं तो वहाँ पे स्कोर कम कर दिया जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आपके नाम पे पहले से जो लोन है तो यहाँ पे क्लिक करके उसका पूरा डिटेल यहाँ आसानी के साथ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपके नाम पे कितने लोन है, कहाँ पे लोन है, पर्सनल लोन है, कितना अमाउंट का लोन है और उसमें अगर दो लोन है, तीन लोन है, सारा यहाँ पे लिस्ट दे देगा। और उसका पूरा डिटेल देखना चाहते हैं जिस भी लोन का उसमें क्लिक करना है। उसमें क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे दिखाई दे देगा कि आपका कितना महीना ये किस्त जमा आपने किया है जो लोन लिए हैं। तो इस तरह से आप अपने स्कोर आसानी के साथ यहाँ पे देख सकते हैं और लोन के लिए यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका स्कोर सही रहा तो आपको यहाँ पे लोन मिलने का चांस ज़्यादा रहता है, क्योंकि दोस्तों Paytm को तो सब कोई जानता है, लगभग सबके मोबाइल में Paytm अकाउंट रहता है, Paytm बैंक का अकाउंट वहाँ पे सबके लगभग में आपको मिल देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको ऑफर भी देता है कि अगर आप एलिजिबल है तो यहाँ पे आप तीन लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। और अगर आप अदर एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हैं कि उसमें आप अगर लोन लेना चाहते हैं तो एप्लीकेशन कैसा आप नीचे कमेंट कर कर हमें जरूर बताएं, उसका वीडियो हम बनाने का जरूर कोशिश करेंगे। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।